ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु साधर जैसी कृष्ण हमारे यूटीब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है में हूँ आपके साथ आचारिधन मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी फले 15 जनवरी 2022 शनिवार का दिन है पोश माहा के शुकलपक्ष की त्रयोध शीती थी है इस दिन प्रदोश का अवरत रहेगा तथा मकर सक्रांति का पुन्यकाल और परवकाल भी इसी दिन रहेगा म्रक्षिरा नामक नक्षत्र होगा तथा व्रशब रासी में तंदरमा भिद्यमान रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए पूरु दिशा की यात्रा करना नुकसान दाइसा भी थोगा अगर किसी कारणवस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत जाड़ा अवश्यक हो तो अध्रक खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू हो करके दस बज के तीस मिनिट तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एबं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरने आप अपने ख्रेत रखे पंचांक अथ्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है तो सब से पहले आपको और आपके पूरे परिवार को मकर संक्रान्ती महापर्व की बहुत बहुत शुबकाम नहें और वधाया भगवान सुरी नाराइन का भरपूर आश्यरवाद आपके जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्य देव जोकी मकर राशी में चंद्रमा ब्रशब राशी में, मंगल गरह व्रश्चिक राशी में, बुद गरह मकर राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जोकी कुम्ब राशी में, शुक्र गरह धनू राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहू व्रशब तथा केतू व्रश्चिक राशी में प्रगति के उत्ताम आउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी 12 राशिवालों का देनिक राशिवल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। आल का दान किसी भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। अगर कहीं पूझी निवेश या फिर नया काम करने का विचा प्रतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिनाम हासिल होगे। और उपाई के रूप में भागवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा। भागिशाली रंग आ आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा। नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे। उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की, घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं, सकरात्मक विच अच्छे हो जाएंगे, उपाय के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, पिछले कुछ सम समस्याओं का निवारन होगा, काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा, घर का माहुल पाजटिव रहेगा, अपनी पढ़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी, दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा, पढ़ोसि के रूप में लाल रंग का फल यदि आप भोजन के बाद खाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है, अब अपने अंदर अद्भूत उर्जाव आत्मिश्वास महसूस करेंगे, तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा, अपने मन मताबिक कारिक करने से आपको रहात मिलेगी, किसी किसी समय भाउक्ता और आलस्य क की वज़े से बनते-बनते कामों में रुकावट आ सकती है, इसलिए लापरवाही न बरते, सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए, उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्णुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदा इसाबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं तुला राशी की, कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे, दूसरों की समस्यावव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूम प्रापर्ती में भी आपको फाइडा हो सकता है, उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुपलदाई सावित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, अब हम बात करते हैं वर आपका समय वितीत होगा। कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं। आपको मान सम्मान को भी बचा कर रखने की आउशत्ता होगी। और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं, लेंदेन करते हैं, तो उसके बारे म चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा, वरना आप नुकसान में आ सकते हैं। और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा। अब ह मद्यस्ता से हल हो जाएगा। कुल मिलाकर के समय खुश्णुमा रहेगा। रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना चाहिए, किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए। और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान क किसी भी गरीब या जर्वत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका डेन शुफलदाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक तीन होगा, भगिशाली रंग आपका आस्मानी होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशी की। धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा, आपका रुजान वहाँ पर जादा रहेगा, आपको मनसिक वा शारीरी रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे, कोई महत्यपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा, जिसे मन आपका प्रसन रहेगा, कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है, आज उसे पूरे करने का उचित समय है, अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग अपका पीला होगा, अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की, आज आपको महत्तु पूर्ण समाचार मिलने वाला है, कोई महत्तु पूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है, धनलाब के सांथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्रापत हो सकती है, पदोन्नति के सांथ सांथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कार्य करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के निरणय को आपको प्राक्मिक्ता देना चाहिए आपको अबश्य ही उचित मार्गदर्सन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़ादा उपलग्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तिक्यों में सुधार होगा, धनलाब होगा, परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागईशाली अंक चार होगा, भागईशाली रण आपका नीला होगा तो मित्रों या बारा राशि का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाएत था भागईशाली अंक और भागईशाली रण हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद